Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग pharmacotherapeutics का चैप्टर नंबर टू ए है ना, तो मैंने इसे सिलेबस डाला हुआ है, यूट्यूब पर भी है और अपने ऐप पर भी है। तो उसके अकॉर्डिंग जो टू ए है ना, चैप्टर नंबर टू का ए वाला पार्ट है, ठीक है, जिसमें cardiovascular system हम लोग पढ़ रहे थे, इसका लेक्चर नंबर फोर है, जिसमें आज हम लोग पढ़ने वाले हैं congestive heart failure C H F, ठीक है ना। तो क्या होता है congestive heart failure, आओ समझते हैं, जानने की कोशिश करते हैं हम लोग यहां पर। तो देखो क्या बोल रहा है ये, डेफिनेशन की बात करें, पहला टॉप पॉइंट हमारे पास क्या होता है, डेफिनेशन। हार्ट फेलियर और congestive heart failure दोनों का मतलब एक होता है। पहली चीज दिमाग में डाल लो, हार्ट फेलियर और congestive heart failure दोनों का मतलब एक होता है। तो यहां पे कंजेस्टिव क्यों बोल दिया जाता है, अभी डिस्कस करेंगे। Okay, it's a progressive clinical syndrome. Progressive, समय के साथ बढ़ता हुआ है ये, है ना। शुरुआत में थोड़ा बहुत होता भी है तो पता नहीं चलता है, प्रोग्रेसिव करेगी, धीरे धीरे बढ़ती जाएगी बढ़ती जाएगी। क्लिनिकल सिंड्रोम, बेटा देखो ध्यान रखो, this is a syndrome. इसको हम लोग कई बार डिसफंक्शन सिंड्रोम और कई बार कुछ लोग क्या कह देते हैं, डिजीज बोल देते हैं। Congestive heart failure, progressive disease, disease और सिंड्रोम कह लो। सिंड्रोम होता है कई सारी बीमारियों की वजह से कोई चीज होती है, मतलब ये कोई प्रॉपर ये कोई प्रॉपर बीमारी नहीं है, लेकिन एक सिंड्रोम है, मतलब कुछ कई सारी चीजों की वजह से ये प्रॉब्लम क्रिएट होती है या इसकी वजह से कई सारी प्रॉब्लम क्रिएट हो जा रही है। तो ये डिसफंक्शन है एक तरह का। अच्छा, डिजीज और डिसफंक्शन में क्या अंतर होता है? डिसफंक्शन मतलब काम प्रॉपर ना करना, सिंड्रोम मतलब वही हो गया, कोई चीज काम प्रॉपर नहीं कर रही है, और उसमें एक सिंड्रोम क्या होता है, जिसका मतलब क्या होता है, कई सारी बीमारियों की वजह से कोई चीज हो जाना, है ना। जैसे कि एड्स है ना, एक्वायर इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम है। कई सारी बीमारियां जब घेर लेती है, लेकिन दिक्कत क्या होती है, हमारा इम्यून सिस्टम प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा होता है। तो गलती कुछ नहीं है, लेकिन जब बीमारियां घेरती है तो उनसे लड़ने की क्षमता है ही नहीं, तो छोटा मोटा जुकाम खांसी ही हमको क्या करता है, ले डालता है, ठीक है। डिजीज क्या होता है, जब कोई किसी माइक्रो ऑर्गेनिज्म की वजह से कोई बीमारी फैलती है तो जनरली टर्म डिजीज उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो टेक्निकली या आइडियली देखा जाए, या तो हम डिसफंक्शन कहेंगे या सिंड्रोम कह देंगे। डिजीज का इस्तेमाल कम करना, ठीक है। तो कह रहा है ये एक प्रोग्रेसिव क्लिनिकल डिजीज या डिसफंक्शन है या सिंड्रोम है, कॉज्ड बाय, किसके कारण होता है, inability of the heart, heart की inability to pump sufficient blood, वो सफिशिएंट पर्याप्त मात्रा में ब्लड नहीं पंप कर पा रहा है जितनी नीड बॉडी को है, ठीक है। To meet the body metabolic needs, body की मेटाबॉलिक नीड जो है, बॉडी इतना वर्क कर रही है, उसके लिए उसे जितना ब्लड चाहिए, ब्लड क्यों चाहिए होता है, ब्लड ऑक्सीजन लेके आता है, है ना।
तो उतना ब्लड जो हमारी बॉडी काम कर रही है उसके साथ पंप नहीं कर पा रहा है। तो क्या कह रहा है, हार्ट फेलियर या congestive heart failure can result from any disorder, किसी भी डिसऑर्डर से क्रिएट हो सकता है डैट जो कि रिड्यूसेस वेंट्रिकुलर फीलिंग। अब ये वेंट्रिकुलर क्या होता है अभी हम समझेंगे, जानते होंगे काफी सारे बच्चे, वेंट्रिकल्स होते हैं हार्ट में, क्या होते हैं, ऑरिकल्स होते हैं और वेंट्रिकल्स होते हैं, है ना। नीचे वाले चैम्बर ये वेंट्रिकल्स होते हैं और ऊपर वाले चैम्बर ऑरिकल्स होते हैं, ठीक है। तो आ, कह रहा है हार्ट फेलियर या congestive heart failure can result from any disorder, किसी भी डिसऑर्डर से हो सकता है जो जो डिसऑर्डर वेंट्रिकल फीलिंग को डिस्टर्ब कर दे, यानी कि डायस्टोलिक डिसफंक्शन, वेंट्रिकल की फीलिंग, यानी कि जब ये वेंट्रिकल रिलैक्स होते हैं, अब इसका फंक्शन समझेंगे, जब ये रिलैक्स होते हैं तो इसके अंदर क्या होता है, ब्लड आके भरता है, ठीक है ना। तो डायस्टोलिक डिसफंक्शन हो जाए या मायोकार्डियल कॉन्ट्रैक्टिबिलिटी, अब इसको क्या करना है, ब्लड को पंप करना है, कॉन्ट्रैक्ट करना है, कॉन्ट्रैक्ट करके ब्लड को बाहर निकालना है, या इसकी मायोकार्डियल कॉन्ट्रैक्टिबिलिटी यानी कि सिस्टोलिक डिसफंक्शन कर दे। हार्ट की कोई भी बीमारी जो वेंट्रिकुलर फीलिंग को डिस्टर्ब कर दे या मायोकार्डियल, मायोकार्डियल मतलब जो हार्ट की मसल्स होती है उनकी कॉन्ट्रैक्टिलिटी, उनको जो कॉन्ट्रैक्ट करने की क्षमता है उसको डिस्टर्ब कर दे, तो क्या हो जाएगा, हार्ट फेलियर हो जाएगा, ठीक है ना, या congestive heart failure हो जाएगा। कंजेस्टिव मतलब क्या है समझेंगे अभी। अब ये कह रहा है what is meaning of congestive in congestive heart failure. तो हम लोग कंजेस्टिव का मीनिंग क्या है, कंजेशन का मतलब पता ना, हम लोग कहते हैं कंजेशन है यार, बड़ा जकड़ा जकड़ा सा लग रहा है, नजल कंजेशन, नाक में कंजेशन हो जाता है, बॉडी जकड़ रही है ना, कंजेशन हो रहा है यार, भीड़ भाड़ बहुत ज्यादा कंजेशन हो रहा है। तो कंजेशन मतलब होता है वही, कोई चीज बढ़ गई है, जकड़न सी हो रही है। तो होता क्या है इसमें, ये इसका आंसर है fluid buildup in the arms. अब हार्ट प्रॉपर काम नहीं कर पा रहा है, इसकी वजह से जो फ्लूइड होता है, जो ब्लड होता है, वो हाथ पैरों में आके क्या होता है, भरने लगता है, भरने लगता है मतलब इकट्ठा होने लगता है एक तरह से। Arms, leg, ankle, feet, lungs, है ना, इनके आसपास आकर फ्लूइड का बिल्डअप ज्यादा हो रहा है। ब्लड हार्ट को जितना पंप कर देना चाहिए तो पंप कर नहीं पा रहा है, तो पीछे से ब्लड आगे बढ़ नहीं पा रहा, तो पीछे रुका हुआ है वो, है ना। कोई चीज मान लो एक ये, मान लो एक क्या है, ये पाइप है, <clears throat> यहां से पानी निकल रहा है और ये पाइप कैसा है, इलास्टिक है। अब मान लो यहां से पानी आ रहा है और आगे तुम इसको ब्लॉक कर दो हल्का सा, कैसा कर दो, ब्लॉक कर दो, इसको तुमने ब्लॉक कर दिया ऐसे हल्का सा। अब क्या होगा, पानी तो यहां से बराबर आ रहा है लेकिन ये पूरा नहीं आ पा रहा, तो ये हल्का फूल जाएगा पाइप, पाइप क्या कर जाएगा, फूल जाएगा, है ना, स्टोर हो रहा है, पूरा निकल नहीं पा रहा आगे। तो क्या होता है, फ्लूइड का बिल्डअप हो जाना आर्म्स में, लेग में, एंकल में, है ना, फीट में, पैरों में, एंकल है ना पैर का जो हो रहता है वो, या लंग्स में, या किसी अदर ऑर्गन में, लिवर में हो सकता है। The body become congested. जब भी हार्ट फेल होगा, यानी प्रॉपर वर्क नहीं करेगा, प्रॉपर पंप नहीं कर पाएगा, जब भी हार्ट प्रॉपर पंप नहीं करेगा कंजेशन होगा ही होगा। इसीलिए हार्ट फेलियर के साथ वर्ड हमेशा जुड़ जाता है congestion, that is called congestive heart failure. बात समझ में आई? अब अगला टर्म क्या है, Heart failure also affect the kidney. अब जो हार्ट फेलियर होता है यानी कि पंप जब नहीं हो पाता किडनी के ऊपर भी असर आता है, ठीक है। Ability to dispose of sodium, kidney sodium को प्रॉपरली बॉडी से बाहर नहीं कर पाती है, पानी को बाहर नहीं कर पाएगी। This retained water, अब ये पानी भी रुक रहा है बॉडी के अंदर, also increases swelling in the body's tissue, और ये जो रुका हुआ पानी है ये भी बॉडी के अंदर स्वेलिंग को बढ़ा देता है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, इडीमा कहते हैं। तो दोनों चीजें हो गई, ब्लड भी इकट्ठा हो रहा है और किडनी ने भी काम करना सही से काम नहीं कर पा रही है, पंप प्रॉपर नहीं हो पा रहा उसकी वजह से, जिसकी वजह से क्या है, सोडियम और वाटर बॉडी के अंदर रिटेन हो जा रहा है। बात समझ में आ रही है, ठीक है। अब ये कैसे होता है इसको देखेंगे, बात की बात है। फिलहाल जो कंजेशन का मतलब है फ्लूइड का बिल्डअप हो जाना, बॉडी के अंदर पानी या ब्लड रुक जा रहा है, ठीक है। रुकने का मतलब है एक खास जगह पे इकट्ठा हो जा रहा है, ठीक है। अब एक और चीज समझ लें हम लोग, थोड़ा बच्चा कंफ्यूज रहता है। हार्ट फेलियर या congestive heart failure means, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये नहीं है कि heart failure doesn't mean that heart has stop, कि हार्ट ने काम करना बंद कर दिया, ऐसा नहीं है, ठीक है। हार्ट फेलियर का मतलब नहीं हार्ट फेल हो गया मतलब रुक गया। फेल होने का मतलब यह है कि वो उतना प्रॉपर वर्क नहीं कर पा रहा है। मरेगा नहीं आदमी, लेकिन हाँ अगर क्योर ना किया जाए तो एक टाइम का डेथ हो जाती है। लेकिन हार्ट फेलियर का मतलब ये नहीं है कि उसने काम करना बंद कर दिया है, बल्कि ये होता है कि उतनी क्षमता से काम नहीं कर पा रहा है, ठीक है ना। Rather it means that the heart work less efficiently, अपनी पूरी क्षमता से काम नहीं कर पा रहा है, than normal due to various possible causes. कई सारे कॉजेस हो सकते हैं, देखेंगे एटियोलॉजी में क्या क्या कारण होते हैं जिनकी वजह से वो काम प्रॉपर नहीं कर पाता है। तो बात समझ में आ गई। तो डेफिनेशन में ये सब बातें हमें समझनी थी, अभी थोड़ी सी और बातें समझेंगे। Types of heart failure, heart failure का टाइप क्या क्या होता है उसको समझने के लिए हमें इसका क्या समझना पड़ेगा। मैंने लिखा हुआ एक्सप्लेन प्रोसेस ऑफ फेलियर, यानी कि मेरे लिए है, मैं तुम लोगों को समझाऊंगा, ठीक है। <clears throat> तो हमको कुछ बातें समझनी है। जब भी हार्ट फेलियर होगा कार्डियक आउटपुट डिस्टर्ब हो जाएगा। जब भी हार्ट फेलियर होगा, जब भी हार्ट फेलियर होगा कार्डियक आउटपुट डिस्टर्ब हो जाएगा। समझते जाना, बिना समझे ये लेक्चर मजा नहीं आएगा, है ना। केवल पढ़ लिया पढ़ लिया, जब तक ये कॉन्सेप्ट हार्ट फेलियर अच्छे समझ में नहीं आएगा ये टॉपिक पढ़ने में समझने में मजा नहीं आएगा। तो हार्ट फेलियर जब भी होता है उसका पहला क्या है, कार्डियक आउटपुट डिस्टर्ब, यानी कि वो हार्ट फेलियर की निशानी है। क्या होता है cardiac output? Heart rate into stroke volume. अभी समझेंगे हम स्ट्रोक वॉल्यूम क्या है, हार्ट रेट क्या है। अब हार्ट रेट क्या होता है? हार्ट रेट तो हमें पता है कि एक मिनट में कितनी बार दिल धड़क रहा है, वो हार्ट रेट हो गया, ठीक है ना। अब स्ट्रोक वॉल्यूम क्या होता है? स्ट्रोक वॉल्यूम का मतलब क्या होता है इसको बताता हूं मैं अभी। स्ट्रोक वॉल्यूम का मतलब क्या है, अपने पास जो अपना क्या है, हार्ट है ये, ठीक है ना, ये क्या है, हार्ट है, ये क्या है, वेंट्रिकल है, ये क्या है, लेफ्ट वेंट्रिकल, ये लेफ्ट ऑरिकल, ये राइट ऑरिकल, ये राइट वेंट्रिकल। तो जब ये वेंट्रिकल जब प्रेस होती है और बॉडी के लिए क्या निकालती है, ब्लड निकालती है, ब्लड टू बॉडी। तो एक बार कॉन्ट्रैक्ट होने पे ये जितना ब्लड निकाल देती है उसको हम लोग क्या कहते हैं, स्ट्रोक वॉल्यूम। एक बार कॉन्ट्रैक्ट हुआ, कितना ब्लड निकाला, मान लो ये हार्ट बीट कितनी है, बहत्तर टाइम्स पर मिनट है, तो बहत्तर बार, बहत्तर बार ये क्या हुआ है, कॉन्ट्रैक्ट हुआ होगा। तो एक बार कॉन्ट्रैक्ट होने पे कितना ब्लड बाहर निकाल दे रहा है, that is your stroke volume. ठीक है, अब स्ट्रोक वॉल्यूम इसके बारे में डिटेल करेंगे। स्ट्रोक वॉल्यूम से साथ कुछ बातें जुड़ी हुई हैं, स्ट्रोक वॉल्यूम के साथ कुछ बातें जुड़ी हुई हैं, तो आओ समझ लें पहले स्ट्रोक वॉल्यूम के साथ कुछ बातें। तो देखो स्ट्रोक वॉल्यूम क्या होता है, बात समझ में आ गई होगी। स्ट्रोक वॉल्यूम है ना, एस वी कहते हैं हम लोग, समझ में आ गया ना कि जो कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो कितना ब्लड अपने अंदर से बाहर निकाल रहा है। स्ट्रोक वॉल्यूम किन किन चीजों पर डिपेंड करेगा, इंट्रिंसिक हेल्थ ऑफ मायोकार्डियम, यानी कि हार्ट की जो मसल्स हैं वो कैसी है, उसकी हेल्थ कैसी है। अगर हार्ट की मसल्स ओके हैं तो फिर बढ़िया, स्ट्रोक वॉल्यूम में कोई डिस्टर्बेंस नहीं आएगा। फिर एक टर्म आता है प्रीलोड और एक टर्म आता है आफ्टरलोड। इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं प्रीलोड और आफ्टरलोड। ये तीन चीजें मिलकर डिसाइड करती हैं स्ट्रोक वॉल्यूम क्या रहने वाला है। अगर क्या कहते हैं हार्ट की मसल्स ओके है, स्ट्रोक वॉल्यूम ओके है, प्रीलोड ओके है, ओके है, आफ्टरलोड ओके है तो ओके। अब ये प्रीलोड आफ्टरलोड होता क्या है तो देखो समझते हैं हम लोग। उसके लिए इस प्रीलोड और आफ्टरलोड को समझने के लिए हमें थोड़ा सा क्या करना पड़ेगा, अपनी प्रोसेस पे आते हैं हम लोग अपनी, ठीक है ना। अब जरा बात समझना, प्रोसेस पे आ जाते हैं हम लोग यहाँ पर, और ये रही हमारी प्रोसेस। तो देखो क्या हो रहा है, मैं इसको यहां से मार्क कर देता हूं ताकि समझ में आए क्लियर। ये अपना क्या है, हार्ट है, इसको मैं चार टुकड़ों में डिवाइड कर लूं, एक और ये हो गया चार, चार चैम्बर हो गए इसके, ये चार चैम्बर हो गए, ठीक है ना। ये वाला कौन सा हो गया हमारे राइट साइड वाला, ये मतलब कैसा होता है, लेफ्ट है ये, this is left and this is right, ये ऑरिकल है, ठीक है ना, और ये है ना राइट आर्ट्रियम, ये ऊपर वाला, ये ऊपर वाला chamber right atrium, this is left atrium, नीचे वाला चैम्बर ये नीचे वाला चैम्बर, कलर दिख रहा है, कलर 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 कौन सा ले लें, ओके वाइट लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। ये क्या आ गया अपना राइट वेंट्रिकुलर, और ये क्या आ गया लेफ्ट वेंट्रिकल। बात समझ में आ रही है, क्लियर है। अब थोड़ा सा प्रोसेस समझ लें, जिनको पता अच्छी बात है देख लें, जिससे कि हम लोग प्रीलोड आफ्टरलोड को समझ पाएंगे, स्ट्रोक वॉल्यूम समझ पाएंगे और सारी बातें हमारी क्लियर हो पाएंगी। अब देखो हो क्या रहा है, अब यहां पर हो ये रहा है कि ऐसे समझते हैं हम लोग, मान लो ये क्या है हमारे पास capillaries of head and okay, ये मेरे पास क्या है लंग्स, ये क्या है लंग्स, ये भी क्या है लंग्स। अब हुआ क्या है, ये जो है मेरे पास लेफ्ट वेंट्रिकल, यहां से ब्लड को पंप किया गया है। देखो यहां से ये ब्लड को पंप किया गया है, ठीक है, यहां से ब्लड को पंप किया गया है। पंप होकर के कहां गया ये ब्लड, एक तो कहां चला गया अपर पार्ट में, capillaries of head and fore limb, यानी कि एक होता है अपर पार्ट, ठीक है, और दूसरी जगह कहां गया ये ब्लड मेरा, ठीक है, capillaries of abdomen organ and hind limb, यानी कि नीचे वाले हिस्से में। तो यानी कि वेंट्रिकल ने ब्लड पंप किया और पूरा पहुंचा दिया हमारे सर से लेके नीचे वाले हिस्से पे। अब यहां से ऑक्सीजन की सप्लाई हो गई, ठीक है, ऑक्सीजन का एक्सचेंज हो गया, और फिर ये बिना ऑक्सीजन वाला ब्लड लेकर के कहां आ गया, ये इसमें आ गया, ठीक है ना, नीचे के हिस्से से, और सर से और ये हाथों से बिना ऑक्सीजन वाला ब्लड लेके ये यहां आ गया। तो जो ब्लड ऊपर से आता है, जो नस लेकर के आती है, उसे हम कहते हैं सुपीरियर वेना केवा। बात समझ में आई? जो ब्लड ऊपर से आता है हार्ट के अंदर, उसे जो ब्लड ये ब्लड वेसल लेके आती है उसे हम कहते हैं सुपीरियर वेना केवा, जो नीचे से आती है उसे हम कहते हैं इंफीरियर वेना केवा। ठीक है, बात समझ में आ रही है, क्लियर है। और ये जो ब्लड लेके यहां से निकलता है इसको हम लोग क्या कहते हैं, अरोटा। जो मेन ये होती है ब्लड वेसल, वेंट्रिकल से जो ब्लड लेकर के बॉडी को सप्लाई के लिए निकलती है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एरोटा बोलते हैं। क्लियर है, बात समझ में आ रही है, अब समझते जाना, ठीक है। तो ये यहां पर आ गया, ये यहां से आ गया। अब यहां से ब्लड कहां जाएगा, यहां से आता है राइट, किसमें आ गया ये, वेंट्रिकल में। और राइट वेंट्रिकल से कहां भी ये ब्लड जा रहा है, ये पंप होकर के ये ये पंप होकर के कहां जा रहा है, दोनों के दोनों लंग्स में जा रहा है। फिर से समझते हैं इसको एक बारी, पूरा मैं इरेज कर दूं जरा। ये फंक्शन समझोगे तभी बातें समझ में आएंगी आगे की, इसलिए फंक्शन समझना थोड़ा सा जरूरी है। अब देखो, जो अच्छा वाला ब्लड लंग्स से जो ब्लड ऑक्सीजन लेके आया है वो कहां आ गया है, वो ये आ गया यहां, ये आ गया यहां, कहां आ गया ये, ठीक है, आ, लेफ्ट और आट्रियम में आ गया। किसमें आ गया, लेफ्ट आट्रियम में। तो कॉन्सेप्ट समझना, लंग से आया लेफ्ट आट्रियम में। अब जरा मैं तुमसे अगर एक बात बोलूं कि यहां पर इस ब्लड को यहां आ जाना चाहिए, अगर ये ब्लड किसी वजह से यहां आता है या जितना ब्लड ऊपर से आ रहा है उतना ब्लड यहां पे नहीं आ पा रहा है, तो ये ब्लड यहां पे चोक हो जाएगा, रुक जाएगा। और चोक होने की वजह से ब्लड की क्वांटिटी कहां ज्यादा हो जाएगी, लंग्स के पास ज्यादा हो जाएगी। तो लंग्स में क्या स्टार्ट हो जाएगा, कंजेशन। ये टर्म अभी आगे आएगा, कॉन्सेप्ट समझ लो कि हो क्या रहा है, ठीक है ना। यानी कि लंग्स से जब ये ब्लड आ रहा है किसमें, लेफ्ट आर्ट्रियम में, उसके बाद ब्लड कहां आता है, लेफ्ट वेंट्रिकल में। अगर किसी वजह से लेफ्ट वेंट्रिकल ब्लड को पूरा पंप ना कर पाए या पूरा ब्लड यहां से यहां ना आ पाए, तो पीछे से तो लगातार ब्लड आ रहा है, वो ब्लड आगे बढ़ ही नहीं पाएगा। जब वो ब्लड आगे नहीं बढ़ पाएगा तो ये पीछे वाला ब्लड कहां इकट्ठा होने लगेगा, लंग्स में। और फिर क्या स्टार्ट होता है, कंजेशन। क्या स्टार्ट हो जाता है, congestion. That is called congestion. सांस लेने में दिक्कत आती है थोड़ी सी, ज्यादा खांस तो कई बार ब्लड भी आया था मुंह में, ठीक है ना, तमाम तरह की दिक्कतें आती हैं। अब देखो क्या हुआ, एक कंजेशन तो ये हो गया। अब दूसरा समझते हैं, ठीक है। यहां से ब्लड चला, पंप हो गया ये, इसका मैं कलर चेंज कर दूं। यहां से अब ये ब्लड चलता है चलता है, ठीक है, बॉडी के ऊपर हिस्से में गया, बॉडी के नीचे हिस्से में आ गया। बात समझ में आ गई? एक कहानी तो ये खत्म हो गई। यानी कि अगर लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड प्रॉपर पंप नहीं होगा तो हार्ट में क्या हो जाएगा, कंजेशन हो जाएगा। क्वेश्चन है, ध्यान रखना, लेफ्ट वेंट्रिकल में प्रॉब्लम आती है तो लंग्स में कंजेशन हो गया। बात समझ में आ रही है? अब देखो ये ब्लड आगे आया, अब यहां से वापस कहां जा रहा है, ये हमारे राइट वाले चैम्बर में। अब ये चैम्बर तो इस पूरे पार्ट को मैं क्या कह सकता हूं, colour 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 change कर लें, कलर, चलो ये देखो इसको डिवाइड कर दूं मैं, ये हो गया मेरा राइट लेफ्ट चैम्बर, ये हो गया मेरा right chamber, upper lower upper lower. अब यहां से जब ब्लड ये आया है, ठीक है, यहां से ब्लड वापस आकर के कहां आ गया, ऑरिकल में, और ये वाला ब्लड यहां से घूम करके वापस कहां आ गया, ऑरिकल में, ठीक है। अब इसको यहां से यहां जाना है और ये पंप कहां कर देगा, ये पंप करेगा कहां, लंग्स के लिए। ब्लू ब्लू देख रहे हो, ये कहां पंप कर देगा, लंग्स के लिए। अब अगेन बात को समझना, अगर यहां दिक्कत आ गई, अगर इस वाले चैम्बर में दिक्कत आ गई तो ये ब्लड को कहां पंप नहीं कर पाएगा, लंग्स में। तो लंग्स तो मेरी ओके रहेंगी, लेकिन जो ब्लड पीछे से बॉडी में आ रहा है, यहां से और बाकी के बॉडी पार्ट से, तो ये ब्लड जब आगे प्रॉपर पंप नहीं हो पा रहा तो ये वाला ब्लड जो आ रहा है ये पीछे बैक होगा, भीड़ इकट्ठी हो जाएगी। तो इसकी वजह से क्या होता है, जब मेरा राइट वाले पार्ट में दिक्कत आता है तो मेरा क्या रहेगा, लिवर है या मेरा पेट है, एब्डोमेन है, या टांगे हैं, या मेरी आर्म्स हैं, यहां पर कंजेशन यानी कि फ्लूइड इकट्ठा होना स्टार्ट हो जाता है। तो ध्यान रखेंगे, ठीक है ना, जो मेरा लेफ्ट वाला पार्ट है उसकी वजह से लंग्स में कंजेशन है, जो मेरा राइट वाला पार्ट है उसकी वजह से बॉडी के बाकी पार्ट में कंजेशन आता है, ठीक है। तो कंजेशन का मतलब क्या है, जो ब्लड है वो आगे प्रॉपर पंप ही नहीं हो रहा है, तो बॉडी में अपने पार्ट में जो पीछे वाला हिस्सा है वहां पे इकट्ठा हो जा रहा है। ब्लड यहां से आ रहा था, आगे पंप नहीं हो रहा तो यहां इकट्ठा हो गया, यहां कंजेशन हो गया। ब्लड बॉडी से आ रहा है तो यहां से आगे पंप नहीं हो पा रहा है तो ये बॉडी में इकट्ठा हो जा रहा है, तो कंजेशन है। क्लियर है? ठीक है। तो ये देखो बात जो कंजेशन की अब तुमको समझ में आ रही है, ठीक है। तो ये था मेरे पास क्या, कंजेशन। अब यहां पर हम लोग कुछ बातें कर लेते हैं कि क्या चीज होती है। हम्म कुछ टर्म्स, ये देखो प्रीलोड। प्रीलोड क्या है, ठीक है, इसको हम थोड़ा सा, प्रीलोड क्या होता है बताता हूं मैं, जो मैंने बात पहले ही बता रहा था मैं उसे। प्रीलोड क्या है, जो ब्लड आ रहा है और आकर के कहां फिल हो रहा है, वेंट्रिकल्स में फिल होता है। कहां फिल होता है, वेंट्रिकल्स में, चाहे इस वाले वेंट्रिकल में चाहे इस वाले वेंट्रिकल में, है ना। जो ब्लड आया यहां से यहां और यहां से यहां जो ब्लड फिल हो रहा है, ठीक है। तो जो ब्लड वेंट्रिकल में फिल हो रहा है और वेंट्रिकल पूरी भर गई है, अब क्या है, पंप होना बाकी है। अब क्या है, पंप होना बाकी है। इसको हम लोग यहां समझते हैं थोड़ा सा, देखो यहां से ज्यादा अच्छा समझ में आएगा, ठीक है। ये है क्या, पल्मोनरी वीन, यहां से ब्लड आ गया है, ठीक है। अब यहां से ब्लड अपने आप यहां आ गया है, इन चैम्बर में आ गया है। अब ये चैम्बर भर गया है, यहां से ब्लड आ गया है, ठीक है ना, और यहां से यहां आ गया, ये वाला चैम्बर भर गया है। अब जो टोटल ब्लड भर गया है, है ना, वो कहीं कहीं किसी बुक्स में एक सौ दस एम एल है, या इस चैम्बर की जो बात करें कहीं कहीं पे एक सौ तीस एम एल है। तो डिपेंड करेगा कौन सी हम आइडियल वैल्यू लेंगे, वो बात की बात है, वो हमारे लिए अभी इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। तो एक सौ तीस एम एल, सपोज एक सौ तीस एम एल, एक सौ तीस एम एल ब्लड इस चैम्बर में भर गया है। अब ये पूरे ब्लड को क्या करेगा, ये कॉन्ट्रैक्ट करेगा, प्रेस करेगा और यहां से क्या कर देगा, हाँ ये वाला, इसका ये वाला हिस्सा, यहां से अरोटा, ठीक है ना, ऊपर वाला हिस्सा ये बॉडी के वाला पार्ट, तो यहां से प्रेस करके इस ब्लड को बाहर निकाल देगा। तो ये जो टोटल ब्लड इसके अंदर आया जिसको इसने पंप किया, that is called preload. इसको हम लोग क्या कहते हैं, प्रीलोड कहते हैं। कितना अमाउंट ऑफ ब्लड इसके अंदर आ गया था, मतलब एक सौ तीस एम एल को इसने प्रेस किया है बाहर निकलने के लिए, ठीक है। एक बात और ध्यान रखना, एक सौ तीस एम एल को इसने प्रेस तो कर दिया है, लेकिन नॉर्मली होता है क्या, पूरा एक सौ तीस एम एल ब्लड बाहर नहीं निकलता है, लगभग लगभग निकल जाएगा यहां से सत्तर एम एल के आसपास, ठीक है ना। तो ये परसेंटेज आता है, इसको बात करेंगे अभी इसके बारे में भी कि क्या चीज होती है, ठीक है। तो करीब करीब सत्तर एम एल बाहर रह जाता है और एक सौ तीस में से नहीं, सत्तर एम एल बच जाता है, तो तीस चार एक सौ तीस में से मैं कितने माइनस कर दूं, साठ एम एल, तो कितना बच जाएगा, सत्तर एम एल, ठीक है ना, लगभग साठ सत्तर के आसपास का खेल है यहाँ पर। तो अगर ये साठ एम एल को बाहर पंप कर देता है, सपोज क्या कर दे रहा है ये, लेट साठ एम एल क्या कर दिया इसने, बाहर पंप कर दिया। जब ये साठ एम एल इसने बाहर पंप कर दिया तो यहां कितना बचा रह गया, सत्तर एम एल लेफ्ट बचा रह गया। अब टर्म टर्मिनोलॉजी बता रहा हूं मैं, तो ये सत्तर एम एल क्या होता है, इस सत्तर एम एल को कहते हैं एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम, कितना ये बचा रह गया। तो ध्यान रखना, ब्लड जब ये हार्ट जब पंप करता है तो पूरा पूरा पंप नहीं करता, कुछ ब्लड यहां पे रह जाता है, that is okay, कोई दिक्कत नहीं है। तो बात समझ में आ गई, हम लोग प्रीलोड की बात कर रहे थे, तो प्रीलोड क्या होता है, जितना ब्लड यहां पर आ गया है। अब बात करते हैं आफ्टर लोड की। अब देखो है क्या सीन, क्या होता है, यहां पर जाने के बाद आगे जाके क्या हो जाती हैं, कैपिलरी बन जाती हैं। आगे जाके क्या बन जाएंगी, कैपिलरीज हो जाती हैं, ठीक है ना। आगे जाके क्या बन जाती हैं ये, कैपिलरीज में, ठीक है। जब ये कैपिलरी आगे जाके बन जाती है तो यहां पर क्या होती है, रिंग्स टाइप की रहती हैं, ठीक है। ये और पतली हो जाती है, आगे जाके और पतली हो जाएगी, और पतली हो जाएगी, और यहां पर ऐसे रिंग्स टाइप की रहती हैं। तो यानी कि आगे जाकर के इस डायग्राम हम लोग देख सकते हैं, ठीक है, जो ये रिंग टाइप रहती है, यहां से ब्लड निकला बाहर, आगे जाके पतला हो गया। तो ये क्या होगा, प्रेशर से चीज गई आगे, लेकिन आगे चीज पतली हो गई है, तो ये रेजिस्टेंस करेगी, इसका विरोध करेगी कि उतनी ताकत से ब्लड आगे ना जाए। लेकिन हार्ट क्या कहेगा, नहीं मेरे को तो भेजना है। ये जो इसके खिलाफ, ये जो आगे रास्ता पतला हो गया है, इसकी वजह से क्या हो गया, एक रेजिस्टेंस ऑफर हो रहा है ब्लड की पंपिंग में। इस रेजिस्टेंस के खिलाफ जब ब्लड धक्का, ये हार्ट जो धक्का देता है, ठीक है ना, ये रेजिस्टेंस कितना है, यहां पर एक का दिखाया है, पूरी बॉडी में तमाम कैपिलरीज हैं, ये सब मिल करके क्या करती हैं, आगे के ब्लड को क्या करती हैं, रास्ता पतला कर देती हैं। तो ब्लड को, हार्ट को आगे धक्का देने में ताकत लगानी होती है। तो ये सब मिलकर के जो एक विरोध पैदा कर रही है, जिसके अगेंस्ट ये हार्ट मेरा काम कर रहा है, that is called afterload. इसको हम लोग क्या कहते हैं, आफ्टर लोड, ठीक है ना, बात समझ में आई है, ठीक है। तो आफ्टर लोड कुछ और नहीं, हम लोग कह सकते हैं, यहीं से हम लोग बी पी को भी नापते हैं, ठीक है। तो ये जो आफ्टर लोड है, ये हो गया कितनी ताकत इसको लगानी पड़ गई, इसको कितनी ताकत लगानी पड़ी आगे ब्लड की सप्लाई करने के लिए, आफ्टर लोड। कितना ब्लड इसके अंदर आ गया, that is called preload, ठीक है ना। अब कितनी ताकत लगानी पड़ेगी, हार्ट की मसल्स पे फर्क पड़ेगा। अगर प्रीलोड ज्यादा होगा, ज्यादा इसके अंदर ब्लड भर के आएगा, तो भी क्या होगा, हार्ट के ऊपर इफेक्ट पड़ेगा। तो प्रीलोड और आफ्टर लोड बात समझ में आ गई।
ये इसकी मसल्स हैं यहाँ पर, अभी सब इसके बारे में बात करेंगे। तो ये थोड़ा सा इसका क्या था, फंक्शन था। हमें यहाँ पे ये चीज समझनी थी कि अगर क्या होगा, आफ्टर लोड, ठीक है ना, जो ताकत लगा यहाँ पे प्रीलोड जाओगे, इसके अंदर ब्लड आ गया, ठीक है, ये टर्म्स इसके अंदर आने वाली हैं। दूसरा जो हम लोग यहाँ बात कर रहे थे, ये प्रीलोड आफ्टर लोड के यहाँ समझाया हुआ है मैंने, ठीक है। क्या बोल रहा है, resistance left ventricle must overcome to circulate blood, वो विरोध जिसको लेफ्ट वेंट्रिकल को ओवरकम करना है ताकि ब्लड को सर्कुलेट कर सके, that is called afterload. Volume of blood in the ventricles at end of diastole, जब डायस्टोल पूरा ब्लड, ये हार्ट का चैम्बर पूरा फैल चुका है, इसके अंदर कितना ब्लड आ चुका है, that is called preload. तो मैं यहां पे एक बात बता रहा था, जो कहानी सारी यहीं पर है कि अगर किसी वजह से क्या हो जाए, ये ब्लड को आगे पंप ना कर पाए, ठीक है ना, ऐसा कब होता है, ऐसा कब होता है, आओ समझते हैं, इसको भी देख लेते हैं। अब मान लो, यहीं पर ही समझते हैं। अब मान लो ये जो मेरे पास क्या है, हार्ट की मसल्स हैं, ये मेरे पास क्या है, हार्ट की मसल, ये मसल्स क्या हो जाए, किसी वजह से लूज हो जाए, क्या पड़ जाए, लूज पड़ गई, तो लूज पड़ने की वजह से पूरी ताकत लगा ही नहीं पा रही है, ठीक है, इनकी इलास्टिसिटी में हल्की सी वीकनेस आ गई है। जब पूरी ताकत नहीं लगा पाएंगी तो ब्लड उतनी ज्यादा मात्रा में आगे नहीं बढ़ पाएगा। जब ये ब्लड यहां से आगे नहीं जाएगा, पीछे से लगातार खून आ रहा है, है ना, लगातार ब्लड आ रहा है, तो यहां पर प्रेशर क्रिएट हो जाएगा ऊपर वाले चैम्बर में, यहां पर क्या हो जाएगा, प्रेशर क्रिएट हो जाएगा, ठीक है ना, बात समझ में आ रही है। जो इस ब्लड को यहां से आगे पास होना था, ये पूरी तरीके से पास नहीं हो पा रहा है क्योंकि मेरे पास जो मसल्स है इसकी थोड़ी लूज हो गई है। तो ये जो पीछे से ब्लड आ ही रहा है, यहां से खाली नहीं हो रहा है, तो यहां प्रेशर बढ़ जाएगा, यहां प्रेशर बढ़ेगा तो ये ब्लड यहां पर रुकना स्टार्ट हो जाएगा लंग्स के आसपास। तो क्या हो गया, कंजेशन हो गया। बात समझ में आ रही है ना। दूसरा कंडीशन क्या है, यहाँ पे एक और तरीके से क्या होता है, दूसरा तरीका क्या है यहाँ पर जो इसमें प्रॉब्लम क्रिएट करता है कि यहां पर क्या हो गया, मसल्स सॉलिड हो जाती हैं। क्या हो जाती हैं, सॉलिड मतलब स्टिफ हो जाएंगी, रिजिड हो जाएंगी, हार्ड हो जाएंगी। इसकी वजह से यहां पर जो चैम्बर है मेरा, ये चैम्बर मेरा क्या हो गया, छोटा हो गया। चैम्बर मेरा क्या हो गया, छोटा हो गया। अब खून यहां पर कम आ रहा है, पूरा फैल नहीं पाता है। पहले वाले केस में क्या था, कॉन्ट्रैक्ट नहीं हो पा रहा पूरा, that is called systolic dysfunction. जब कॉन्ट्रैक्ट नहीं हो पाता है तो सिस्टोलिक डिसफंक्शन। अब यहां पे मसल्स इतनी रिजिड हो गई हैं कि ये दब तो जाता है लेकिन आगे अंदर जगह ही कम है, तो पूरा फैल नहीं पाता है, थोड़ा सा ही ब्लड आएगा। जब थोड़ा सा ब्लड आएगा तो थोड़ा ही बाहर जाएगा, है ना, जब थोड़ा ब्लड आएगा तो थोड़ा ही बाहर जाएगा। और अगेन क्या होगा, यहां पर फिर वही कंजेशन वाली कहानी स्टार्ट हो जाएगी। ये यानी कि यहां जब दिक्कत आती है तो यहां कंजेशन, यही सेम चीजें यहां घटें, है ना, इसमें राइट वाले में, तो हमारे बॉडी के पार्ट में कंजेशन होना स्टार्ट होता है। यही है congestive heart failure. Preload, afterload और स्ट्रोक वॉल्यूम, ये सारी बातें इसमें कहीं ना कहीं आएंगी, इन्हीं के ऊपर कई बार क्वेश्चंस क्रिएट हो जाते हैं। क्लियर है? तो यहां पे थोड़ा मेरे को समझाना था। अब हम लोग इसको क्या कर सकते हैं, रीड करके फटाक से खत्म कर सकते हैं।
तो चलो इसको पढ़ते हैं अब हम लोग। तो कार्डियो मैंने एक्सप्लेन कर दी पूरी प्रोसेस, प्रीलोड आफ्टरलोड, ये बात समझ में आ गई हमको। नेक्स्ट आते हैं हम लोग, ये भी समझ लिया हम लोगों ने। नेक्स्ट आता है, अब जो बातें हमने समझी है ना, देखो उसी की समरी है यहाँ पर। अब अब उसी की क्या है, समरी है। समरी इन the sense वही बातें लिखी हुई हैं। तो क्या बोल रहा है ये, there are two types of left sided heart failure. अब ये सारे टर्म्स तुमको समझ में आएंगे, अच्छा लेफ्ट साइडेड हार्ट फेलियर ये होता है, क्लियर है, मजा आया, गुड, ठीक है। क्योंकि अब, अब मैं सीधा बोल दूं लेफ्ट साइडेड हार्ट फेलियर हो रहा है, अब सीधा आप रीड करता चला जाऊं समझ में नहीं आएगा। अब तुम लोगों को बहुत बेहतरीन तरीके से बात क्लियर हो गई है कि लेफ्ट साइडेड हार्ट फेलियर क्या होता है ना। लेफ्ट साइड मतलब ये वाले पार्ट में जब फेलियर आता है, किन किन वजह से आता है वो सब हमने डिस्कस किया अभी। राइट साइडेड हार्ट फेलियर में ये वाला होता है। अब जितने टर्म्स आएंगे ना आगे वो सब तुमको क्लियर रहेंगे। तो कह रहा है दो टाइप के हार्ट फेलियर होते हैं और drug treatments are different for the two types, और दोनों टाइप के हार्ट फेलियर के लिए ड्रग का ट्रीटमेंट भी अलग अलग है। Heart failure with reduced ejection fraction, ejection मतलब बाहर निकालना है ना, मतलब उसके में क्या आ गई, इलास्टिसिटी आ गई है जो मैंने बता रहा था अभी, ठीक है ना। यहां पर जो ये मेरे पास था, ये ये वाला चैम्बर क्या हो गया, ये वाला चैम्बर लूज हो गया है, ये वाला चैम्बर मेरे पास क्या हो गया हार्ट का, ये लूज पड़ गया, ये लूज पड़ गया लो। अब ये पूरा कंप्रेस नहीं कर पा रहा है, तो इजेक्शन फ्रैक्शन जितना उसको इजेक्ट करना था, बाहर निकालना था, उतना मात्रा में बाहर नहीं निकल रहा है। ऑल्सो कॉल्ड सिस्टोलिक फेलियर, है ना। सिस्टोलिक जो कंप्रेस करते हैं उसके लिए हम लोग क्या वर्ड इस्तेमाल करते हैं, सिस्टोलिक। डायस्टोलिक क्या होता है, जो फैलता है, ठीक है। अब क्या कह रहा था, left ventricle loses loses its ability to contract. जो लेफ्ट वेंट्रिकल है वो एबिलिटी खो देता है कॉन्ट्रैक्ट करने की normally. The heart can't pump with enough force, पूरी ताकत से हार्ट पंप नहीं कर पाता है, to push enough blood into the circulation, जिससे कि सर्कुलेशन में पर्याप्त मात्रा में ब्लड जा पाए, ठीक है। अगला है heart failure with preserved ejection fraction, also called diastolic failure. यानी कि यहां पर क्या है, जो डायस्टोल पूरी तरीके से नहीं हो पा रहा है। जब डायस्टोल पूरी तरीके से नहीं हो पा रहा है तो इसके अंदर पूरी मात्रा में, यानी कि अब अब क्या केस आ गया हमारे पास डायस्टोलिक वाले में, यहां पर क्या हो गया, किसी वजह से इसका चैम्बर जो है वो छोटा हो गया होगा। अब चैम्बर छोटे होने की कई सारी वजह होते हैं, या तो यहाँ पे स्टिफनेस आ गई होगी इस तरीके से, हार्ड हो गई होगी मसल, चैम्बर छोटा हो गया, ऊपर से ब्लड पूरी मात्रा में इसके अंदर आ ही नहीं पा रहा है, जितना ब्लड उसके अंदर भरना चाहिए था उतना ब्लड भर नहीं पा रहा है, जिससे कि उसके ऊपर वो ताकत लगाएगी। बात समझ में आ रही है? तो प्रिजर्व्ड इजेक्शन फ्रैक्शन, ठीक है ना, heart failure with H F with preserved ejection failure, also called diastolic failure और डायस्टोलिक डिसफंक्शन, उसको क्या कहते हैं, सिस्टोलिक डिसफंक्शन कह देंगे।
The left ventricle loses its ability to relax normally. Normal relax होने की क्षमता उसकी चलेगी, कॉन्टैक्ट तो होता है, रिलैक्स नहीं हो पाता है। बात समझ में आ रही है? कॉन्टैक्ट तो हो जाता है बट रिलैक्स नहीं हो पाता है। Because the muscles has become stiff. Muscles कैसी हो गई हैं? स्टिफ हो गई हैं, हार्ड हो गई हैं। The heart can't properly fill with blood during the resting period between the each beat. तो वो पूरी तरीके से उसके अंदर जो है खून हमारा भर नहीं पाता है। अब देखो कुछ भी कंडीशन हो, चाहे वो पूरी तरह कॉन्टैक्ट ना हो पाए या उसके अंदर ब्लड भर ना पाए, कोई भी कंडीशन होगी, फर्क किस पे पड़ जाएगा? कार्डियक आउटपुट पर। इसको मेंटेन करने के लिए हार्ट रेट अपने आप को डिस्टर्ब कर सकती है, है ना। मान लो स्ट्रोक वॉल्यूम में गड़बड़ आ गया है तो हार्ट रेट बढ़ सकता है और घट सकता है, और उसके बढ़ने घटने की वजह से हार्ट के ऊपर असर पड़ेगा, उसकी मसल्स के ऊपर असर पड़ेगा, और इनडायरेक्टली कभी एक टाइम के बाद अगर लगातार ऐसा बना रहेगा तो हार्ट की मसल्स क्या होंगी, डैमेज होना स्टार्ट हो जाती हैं। आगे आते हैं, अब कह रहा है right sided heart failure, left side की बात होगी, अब कह रहा है देखो राइट साइड, राइट साइडेड और right ventricle heart failure usually occurs as a result of left sided heart failure. अब देखो क्या कह रहा है ये कि राइट साइडेड जब भी होगा ना, ये वाला लेफ्ट साइडेड की वजह से होगा। क्यों, समझो बात को। अब देखो यहां पे मान लो ब्लड क्या हुआ, बाहर नहीं जा पा रहा है, यहां प्रेशर क्रिएट हुआ, इसके प्रेशर क्रिएट होने की वजह से यहां पे ब्लड इकट्ठा होना शुरू हो गया, यहां ब्लड इकट्ठा होना शुरू हो गया, जिसकी वजह से यहां पे प्रेशर क्रिएट होगा। आ गए राइट वेंट्रिकल में, भाई ब्लड आगे फेंक रहा है लेकिन वो भरा हुआ वहां से ब्लड से पूरा फेंक ही नहीं पा रहा, यहां प्रेशर क्रिएट होगा तो यहां प्रेशर क्रिएट होगा। तो अल्टीमेटली होता क्या है, पहले दिक्कत यहां आती है, उसके बाद फिर दिक्कत यहां आना स्टार्ट हो जाती है। तो इसीलिए जो राइट वाला आ, वो है इफेक्ट है, वो लेफ्ट वाले इफेक्ट से जुड़ा हुआ है। बात समझ में आ रही है? ठीक है। तो कह रहा है राइट साइडेड और right ventricular heart failure usually occurs as a result of left sided failure. Left sided failure की वजह से राइट साइडेड में होता है। When the left ventricle fail, जब लेफ्ट वेंट्रिकल फेल होता है, increase fluid pressure is in effect. Left ventricle fail होगा तो increase fluid pressure is in effect, fluid pressure क्या होगा, इंक्रीज हो जाएगा। ट्रांसफर्ड बैक, और वो वापस जाता है ना, बैक जाता है, वापस बैक जा रहा है अभी, ठीक है। ये फेल कर गया, देखो वही सारी कहानी है, ये फेल कर गया तो ब्लड कहां जा रहा है, बैक जा रहा है अभी, क्लियर है, ये बैक जा रहा है। ये जब बैक जा रहा है through the lungs, ultimately damaging the heart's right side. वो जो ब्लड बैक जा रहा है अल्टीमेटली क्या करेगा, ये जो बैक जा रहा है ये राइट साइड को अल्टीमेटली क्या करेगा, डैमेज करना स्टार्ट करेगा। तो यही कहानी थी, समझ में आ रही है बातें, ठीक है। When the right side loses pumping power, जब राइट साइड अपनी पंपिंग पावर को लूज करेगा, blood backup in the body's veins, blood कहां बैकअप हो जाएगा, बॉडी के वीन में। This usually causes swelling और congestion in the legs, ankle and swelling within the abdomen such as the G I tract and liver causing ascites, ठीक है ना। तो ध्यान रखना क्या चीज इंपॉर्टेंट है, चलो आंसर दो फटाफट। अरे ठीक है, अब मैं इसे डब्बा बना दे रहा हूं, ठीक है। ये लेफ्ट वेंट्रिकल, ये लेफ्ट ऑरिकल, ये राइट ऑरिकल और ये राइट वेंट्रिकल। मैं तुमसे पूछूं, बताओ अगर ये फेल कर गया तो कहां फ्लूइड इकट्ठा होगा? लंग्स में। या राइट साइड वाला पार्ट फेल करेगा, और सॉरी लेफ्ट साइड वाला पार्ट फेल करेगा तो कहां इकट्ठा होगा? ये वाला पार्ट डैमेज होगा तो क्या, चाहे ये हो जाए चाहे हो जाए, कहां दिक्कत आ जाएगी? लंग्स में। अगर राइट वाला पार्ट डैमेज होता है या कोई दिक्कत आती है तो कहां पार्ट, कहां पे जाके फ्लूइड इकट्ठा होना होगा? बॉडी में, अदर देन लंग्स। लंग्स को छोड़ के बॉडी के हाथ में, लंग्स उसमें, पेट में, लिवर में, एंकल में, टांगों में, कहीं पे भी जाके बॉडी फ्लूइड इकट्ठा हो सकता है। तो ये ध्यान रखना, लेफ्ट वाले में कहां दिक्कत आ रही है, राइट वाले में कहां दिक्कत आ रही है। क्लियर? आगे आते हैं। ओके, टाइप्स ऑफ, अब उसको मैंने क्या कर दिया, टाइप्स ऐसे चाहिए टेबल बना दिया ताकि तुम्हें समझ में आसानी हो। Left sided heart failure most common from form of heart failure, ये सबसे ज्यादा कॉमन है, ठीक है। जो लेफ्ट साइड होता है अब तो समझ में आ ही गया है, सबसे कॉमन है। फ्लूइड में backup in your lungs causing shortness of breath, lungs में इकट्ठा होता है और सांस लेने में कई बार दिक्कत आती है। Right sided heart failure occur when occur with left sided heart failure. अब ये बात समझ में आती है, राइट साइड कब होगा? अब मैं टेबल को डायरेक्ट पढ़ाता तो समझ में नहीं आता, ठीक है ना। तो राइट साइड में कब होगा? जब लेफ्ट साइड में दिक्कत आएगी। फ्लूइड में backup into your into your abdomen, legs and feet causing swelling, और क्या आ जाती है? स्वेलिंग आ जाएगी। सिस्टोलिक हार्ट फेलियर है ना, the left ventricle can't contract vigorously, है ना, सिस्टोलिक हार्ट फेलियर, वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर पा रहा है, indicating a pumping problem. Diastolic heart failure, the left ventricle can't relax और fill fully, indicating a filling problem. ठीक है, तो ये कुछ खास खास टर्म्स थे, ये तो पक्के से चार टर्म क्या है, पूरी का समरी है ये चार टर्म। डायरेक्ट पढ़ाता तो मजा नहीं आता ना समझ में आता। क्लियर है? ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा तुम्हारा, ठीक है। आगे आते हैं stages of heart failure. Heart failure की स्टेजेस की अगर हम बात करें तो देखते हैं क्या क्या है। कह रहा है stage one, this is a patient this is a patient at risk of developing heart failure. वो पेशेंट जहां पे रिस्क है डेवलप होने का, बट नो आइडेंटिफाइड स्ट्रक्चरल और फंक्शनल एबनॉर्मेलिटी, उसके हार्ट के स्ट्रक्चर में और फंक्शन में अभी तक कोई भी एबनॉर्मेलिटी नहीं आई है, लेकिन संभावना है कि उस इंसान में हो जाएगा, ठीक है। Of the heart and also no signs और सिम्टम्स ऑफ हार्ट फेलियर, अभी तक कुछ मतलब स्टार्टिंग भी नहीं हुई है, लेकिन हाँ संभावना बहुत ज्यादा है कि उसको हो सकता है, ठीक है। स्टेज बी, कैसे पता पता चल जाएगा संभावना बहुत ज्यादा है? किसी की लाइफस्टाइल होती है, अल्कोहल बहुत पी रहा है, स्मोकिंग बहुत कर रहा है, तमाम चीजें, नमक बहुत खा रहा है, है ना, ये सब चीजें क्रिएट हो जाती हैं।
The patient has developed structural heart disease, उसके हार्ट में कोई स्ट्रक्चरल चेंज आना स्टार्ट हो जाएगा जिसकी वजह से डिजीज क्रिएट हो जाएगी। That is strongly associated with development of heart failure. यहां पर जो स्ट्रक्चर में चेंज आएगा जिसकी वजह से एक स्ट्रॉन्ग कोरिलेशन क्रिएट हो जाता है कि हार्ट फेलियर के चांसेस बढ़ रहे हैं, but without signs and symptom, अभी भी कोई भी साइन और सिम्टम अभी भी नहीं आया है, ठीक है। Stage C, this patient has developed symptoms of heart failure, अब यहां सिम्टम्स क्रिएट हो चुके हैं, ठीक है, with associated structural heart disease. अब स्ट्रक्चर में चेंज तो आ ही चुका है, लेकिन इस वाले में क्या था, सिम्टम्स नहीं थे। अब स्ट्रक्चरल चेंज आ चुका है हार्ट के अंदर, कुछ चीजें दिक्कत करना स्टार्ट कर चुकी है उसके मसल्स में, ठीक है, और साथ साथ में साइन और सिम्टम भी दिखने लगे हैं। Stage D, this is advance structural heart disease, सबसे एकदम आगे किनारे पर, ठीक है, and marked symptoms of heart failure at rest despite maximal medical therapy. मतलब रेस्ट पर भी है ना, तब भी वो सारे सिम्टम्स उसको, मतलब बहुत ज़्यादा वर्क नहीं कर रहा है तब भी उसको सिम्टम्स आ रहे हैं, एकदम एडवांस लास्ट स्टेज पे आ गया, ठीक है ना। मेडिकल थेरेपी चल रही है तब भी उसको उसकी दिक्कतें दूर नहीं हो रही हैं, ठीक है। These stages of heart failure were made by America College of Cardiology A C C and America Heart Association A H A based on structure and damage of the heart muscles. जो हार्ट मसल्स के स्ट्रक्चर और डैमेजेस थे उसके आधार पर America College of Cardiology and American Heart Association ने मिल करके क्या किया है, ये स्टेजेस को तैयार किया है, जिससे कि हमको पढ़ना समझना आसान हो जाए। क्लियर है? अब क्लासिफिकेशन कर लेते हैं, स्टेज कर ली, क्लासिफिकेशन कर ले। Class one, no limitation to physical activity, मतलब ओके ओके एकदम स्टार्टिंग है, आप कोई फिजिकल एक्टिविटी करो कोई दिक्कत नहीं है। Ordinary physical activity does not cause, एक साधारण फिजिकल एक्टिविटी करते हो तो किसी भी टाइप का फटीग, थकान, घबराहट या डिस्पीनिया नहीं होता है। क्लियर है? क्लास टू, डिस्पीनिया क्या होता है पता है ना, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ, सांस लेने में दिक्कत होना। Slight limitation to physical activity, कुछ हद तक फिजिकल एक्टिविटी को रोका जाता है कि बहुत ज्यादा हैवी ना करे, दौड़े नहीं, केवल चले, इस टाइप से। कंफर्टेबल एट रेस्ट, जब रुका होगा तो रेस्ट रेस्ट होता है तो कंफर्टेबल होता है, but ordinary physical activity result in fatigue, साधारण फिजिकल एक्टिविटी करोगे तो थकान तो होना स्टार्ट हो जाती है। पल्पिटेशन एंड डिस्पनिया, है ना, घबराहट और शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ हो सकती है। Class third, marked limitation of physical activity, यानी कि काफी हद तक फिजिकल एक्टिविटी को रोक दिया जाता है कि भैया ज्यादा फिजिकल एक्टिविटी मत करना। कंफर्टेबल एट रेस्ट, रेस्ट पे रहेगा, रुका हुआ तो कोई दिक्कत नहीं है, but less than ordinary physical activity result in fatigue, है ना, थोड़ी बहुत भी फिजिकल एक्टिविटी करेगा तो थकान होना स्टार्ट हो जाती है, घबराहट और शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ होती होती है। Class four, unable to carry on any physical activity, अब वो कुछ नहीं कर सकता, दस पंद्रह कदम ऐसे चल भी लेगा ना तो सांस फूलना स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। विदाउट डिस्कम्फर्ट, है ना, मतलब थोड़ी भी एक्टिविटी करेगा तो डिस्कम्फर्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। Symptoms of heart failure still occur at rest, rest पे भी दिक्कत आ रही है। If any physical activity is undertaken discomfort is increase, कोई भी फिजिकल एक्टिविटी करोगे, चलना फिरना जीना चढ़ना, तो आपको यहां पर क्या हो जाएगा, डिस्कम्फर्ट आपका स्टार्ट हो जाएगा। ये जो क्लासिफिकेशन है, this is the New York Heart Association N Y H A N Y H A, है ना। Classification of heart failure based on symptoms and physical activity, ये सिम्टम्स ऑफ फिजिकल एक्टिविटी के ऊपर बेस्ड ये हमारा क्या है, क्लासिफिकेशन है। क्लियर है बातें? ओके ठीक है, तो बेसिक समझ में आ गया है, फटाफट आप कर लेते हैं इसकी एटियोपैथोजेनेसिस, है ना। एटियोलॉजी की बात करें, यानी कि हम लोग अपने कॉज की बात करें अगर, तो heart failure is caused by systemic hypertension in seventy five percent of cases, यानी कि अगर सिस्टेमिक हाइपरटेंशन है, एक तरह से कह लो बी पी बढ़ा हुआ है, तो उस केस में हार्ट फेलियर होगा। स्ट्रक्चरल हार्ट चेंजेस, हार्ट के स्ट्रक्चर में कोई चेंजेस होगा, सच एज वल्व्यूलर डिसफंक्शन, जो वाल्व में डिसफंक्शन आ जाए, कॉज प्रेशर और volume overload on the heart, ठीक है ना। ये क्या करेगा, सीधा ये ध्यान रखना, वल्व्यूलर डिसफंक्शन, इसकी वजह से क्या होता है, प्रेशर बढ़ जाता है हार्ट के ऊपर। Heart is unable to pump enough blood to meet tissue O two requires requirement, है ना। तो हार्ट उतना पंप नहीं कर पा रहा है कि ओ टू की जो रिक्वायरमेंट है टिश्यूज की पूरी कर सके। क्या क्या आ गया, कॉन्जेनिटल हार्ट डिजीज हो सकती है, पैदाइशी हो सकता है कुछ, सीवियर लंग डिजीज हो सकती है, इसकी वजह से भी हार्ट के ऊपर जोर पड़ता है। डायबिटीज, सीवियर एनीमिया हो सकता है, over active thyroid gland, hyperthyroidism हो सकता है, जिसकी वजह से अपना क्या है ये हार्ट की प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। एबनॉर्मल हार्ट रिदम, रिदम सही नहीं है तो हार्ट की प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। Increase in pulmonary pressure result in fluid in alveoli. Pulmonary pressure मैंने था ना जब लंग्स वाला था, जब उसमें प्रेशर बढ़ जाएगा तो एल्वोलाई में क्या होगा, ब्लड इकट्ठा होना स्टार्ट हो जाएगा। Increase in systemic pressure result in fluid in tissue. Systemic मतलब जो ब्लड हमारी बॉडी में घूम रहा है उसके ऊपर प्रेशर पड़ेगा, यानी कि हमारा जो ये वाला पार्ट था राइट वाला, उसमें दिक्कत आ रही है, जिसकी वजह से पेरिफेरल एडिमा, यानी कि हमारी बॉडी में अगर फ्लूइड इकट्ठा होना स्टार्ट हो रहा है तो हार्ट के ऊपर दिक्कत है, हमारे लंग्स के आसपास फ्लूइड इकट्ठा होना स्टार्ट हो रहा है तो हमारे हार्ट में दिक्कत है। Health condition that either damage the heart और make it work too hard, ऐसी हेल्थ कंडीशन जो डैमेज करे हार्ट को या make it work too hard, या उसमें हम बहुत ज्यादा वर्क करते हैं, जैसे कि coronary artery disease, heart attack, heart muscles disease, cardiomyopathy, है ना, हार्ट इन्फ्लेमेशन, मायोकार्डाइटिस, ये सब चीजें जो हैं इन सब की वजह से, ये सारी कॉजेज हैं जिनकी वजह से हार्ट फेलियर या congestive heart failure हो सकता है। अब पैथोजेनेसिस किस तरीके से कोई चीज इंक्रीज करती है, है ना, तो कई सारी चीजें हैं। मायोसाइट लॉस, मायोसाइट मतलब होता है हार्ट की मसल्स का लॉस होना, ठीक है। Necrosis resulting from myocardial infarction या एक्सपोजर टू कार्डियोटॉक्सिक ड्रग, कोई कार्डियोटॉक्सिक ड्रग हमने खा ली है या मायोकार्डियल इंफ्राक्शन है, जिसकी वजह से क्या हो जाता है कि जो हमारे हार्ट मसल्स की सेल्स हैं वो डेड हो जाती हैं। एपोप्टोसिस हो सकती है, प्रोग्राम सेल डेथ, हार्ट की जो मसल्स की जो सेल्स हैं वो क्या हो रही है, मरना स्टार्ट हो गई हैं। फ्रॉम एलिवेटेड कैश क्यों हो गई हैं, क्योंकि हमारा कैचिकोलामाइन बढ़ गया है, एंजियोटेंसिन टू इंक्रीज कर गया है, इन्फ्लेमेटरी साइटोकाइंस बढ़ गए हैं, ठीक है, मैकेनिकल स्ट्रेन बढ़ गया है, स्ट्रेस बढ़ गया है फ्रॉम इंक्रीज्ड वॉल स्ट्रेस, है ना। तो जो मैकेनिकल स्ट्रेन बढ़ने का मतलब क्या है, दीवारों पर ज्यादा ताकत लग रही है जिसकी वजह से मैकेनिकल स्ट्रेन बढ़ गया है। तो ठीक है, एपोप्टोसिस लिख सकते हो, नेक्रोसिस लिख सकते हो। इसकी वजह से जब हार्ट की मसल्स में दिक्कत आना स्टार्ट होगी तो कार्डियक आउटपुट पर फर्क पड़ेगा। कार्डियक आउटपुट पर फर्क पड़ने का मतलब है कि हार्ट फेलियर की शुरुआत हो रही है।
ये हो गया मायोसाइट लॉस, यानी कि सेल्स में दिक्कत आना। और क्या क्या है जिनसे ये आ, क्या कहते हैं इसकी उत्पत्ति हो सकती है, या हम यूं कहें कि बढ़ेगा ये आगे जाके। कंपनसेशन मैकेनिज्म, कंपनसेशन होता है कि जब हार्ट में प्रॉब्लम आना स्टार्ट होती है तो बॉडी एक कंपनसेटरी मैकेनिज्म स्टार्ट करती है कि हार्ट में कोई दिक्कत आ गई है तो कुछ ऐसा कर ले कि बॉडी में ब्लड का आउटपुट बना रहे। तो बॉडी उसको मैनेज तो कर ले जाती है कई बार, लेकिन लंबे समय तक अगर बॉडी ने उसको मैनेज किया और कोई सिम्टम हमको दिखाई नहीं पड़े तो हार्ट फेलियर के चांस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। कह रहा है these mechanism attempt to maintain sufficient blood pressure. ये मैकेनिज्म मेंटेन किया जाता है कि ब्लड प्रेशर मेंटेन रहे, अदरवाइज ब्लड प्रेशर मेंटेन रहने का मतलब है कि कार्डियक आउटपुट हमारा मेंटेन रहे, टू परफ्यूज वाइटल ऑर्गन, जिससे कि जो हमारे वाइटल ऑर्गन है, ब्रेन है, लिवर है, किडनी है, इनके पास पर्याप्त मात्रा में खून पहुंचता रहे। टू परफ्यूज मतलब उसमें खून पहुंचता रहे, by compensating for decrease in cardiac output. जो कार्डियक आउटपुट में डिक्रीज आ गया है उसके अगेंस्ट में कुछ ऐसा मैकेनिज्म स्टार्ट कर देती है हमारी बॉडी कि आउटपुट को बढ़ा दे। दिक्कत आ गई हार्ट में, लेकिन कुछ और करके वो आउटपुट को बढ़ा रही है। That occur in heart failure, और अल्टीमेटली क्या होता है फिर वो हार्ट फेलियर की तरफ बढ़ जाता है। जैसे कि पहला है हमारे पास फ्रैंक स्टार्लिंग रिलेशनशिप। इसमें क्या होता है, ventricular output increases in relation to preload, ठीक है ना। प्रीलोड बढ़ गया है किसी वजह से, वाल्व में प्रॉब्लम है, कुछ भी है, जो हार्ट की मसल्स है, मतलब प्रीलोड बढ़ने का मतलब है जो ब्लड आ रहा है वो ज्यादा आ रहा है। अब ज्यादा ब्लड को पंप करेगा तो ताकत ज्यादा लगेगी, जब ज्यादा ताकत लगेगी तो मसल्स के ऊपर असर पड़ेगा, उसकी वजह से क्या होगा, मसल्स डैमेज होना स्टार्ट हो जाती हैं। With a greater stress, stress बढ़ेगा of myocardial fibre, larger diastolic volume, उसका वॉल्यूम ज्यादा होता है, there will be a greater force of contraction generated. अब जब ज्यादा फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन जनरेट होगा तो अगेन क्या है, मसल्स डैमेज होना स्टार्ट होंगी। मायोकार्डियल हाइपरट्रॉफी, किसी वजह से क्या हो गया है, ये देखो ये नॉर्मल हमारा क्या है, चैम्बर है, यहाँ पे आके ब्लड भरता है, ठीक है ना। इसमें क्या हो गया, ये देखो, ये देख रहे हो, ये ये यहाँ पर इस तरीके से ये ये इतना मोटा क्या हो गया, ये ये आकर के मसल्स स्टिफ हो गई है, हार्ड हो गई है, या यहाँ पर क्या आ गई है, इसकी थिकनेस इंक्रीज कर गई है। अब इसका वॉल्यूम क्या हो गया, कम हो गया, वॉल्यूम कम हो गया है तो जो ब्लड पीछे से आ रहा था उतना पूरा ब्लड यहाँ पे आगे जा नहीं पाएगा, that is called यहाँ पे कंजेशन हो गया। तो यहाँ पर क्या आ गई है, मायोकार्डियल हाइपरट्रॉफी हो गया। Neuro hormonal mechanism, in the early stage of heart failure these mechanism help maintain a near normal perfusion. Neuro hormonal है ना, हार्मोन्स और न्यूरॉन्स, इनसे मिल करके एक मैकेनिज्म स्टार्ट करती है हमारी बॉडी, जिससे कि कार्डियक आउटपुट मेंटेन रहे, ठीक है। तो ये मैकेनिज्म क्या कर रही है, these mechanism help maintain a near normal perfusion to vital organ by increasing systemic vascular resistance. यानी कि ये क्या कर रही है, बीपी को मेंटेन करने की कोशिश कर रही है, ठीक है ना, as a way to balance the fall in cardiac output. तो कार्डियक आउटपुट को बैलेंस करने के लिए बीपी बढ़ा रही है, ये ब्लड प्रेशर को इंक्रीज कर रही है। कैसे इंक्रीज कर लेती है, अब देखो इसमें दिक्कत क्या है, यहां पर देखो, यहां पर एक लास्ट में एक लाइन लिखी होगी, उससे समझ में आएगा, रेनिन एंजियोटेंसिन एल्डोस्टेरोन सिस्टम, ठीक है ना। तो न्यूरो हार्मोनल, ठीक है ना। एल्डोस्टेरोन हार्मोन हो गया हमारा, इसको हम रास बोलते हैं। The pathway leads to activation of angiotensin two which causes vasoconstriction, blood vessel constrict कर जाती हैं and increases T P R, total peripheral resistance, है ना, जो मैं बता रहा था, ठीक, टू मेंटेन the B P. अब क्या है, बी पी तो मेंटेन हो गया है, बी पी तो मेंटेन हो गया है, लेकिन हार्ट में जो प्रॉब्लम आ गई थी उसका समझ में नहीं आ रहा हमें। हार्ट में जो प्रॉब्लम क्रिएट हो गई थी हमको पता ही नहीं चली, क्यों? प्रॉब्लम की वजह से बी पी गिरा, इसने मेंटेन कर दिया, अब लोड हमारे हार्ट के ऊपर पड़ा ही हुआ है, तो इसीलिए कई बार हमें सिम्टम्स समझ में नहीं आते इसके। Aldosterone increase water retention, aldosterone बढ़ जाएगा जिसकी वजह से वाटर रिटेंशन इंक्रीज कर जाएगा, वाटर बढ़ता है बॉडी के अंदर पानी बढ़ता है तो क्या होता है, बी पी इंक्रीज करता है via increase sodium reabsorption. Aldosterone क्या करता है, सोडियम रिजॉर्प्शन को बढ़ा देता है, इसकी वजह से वाटर रिटेंशन हमारी बॉडी में इंक्रीज कर जाएगा। This increase preload, preload बढ़ेगा तो वो ज्यादा धक्का मारेगा बाहर तो आउटपुट बढ़ जाएगा, in turn increasing the stroke volume, ये स्ट्रोक वॉल्यूम को बढ़ा देगा, स्ट्रोक वॉल्यूम बढ़ जाएगा तो कार्डियक आउटपुट बढ़ जाएगा, ठीक है ना। तो यहां पे देखो, ध्यान रखना बच्चों, यहां पर मैं क्या पढ़ रहा हूं, ये कंपनसेटरी मैकेनिज्म कि आपको दिक्कत स्टार्ट हो चुकी है लेकिन बॉडी कुछ ऐसा मैकेनिज्म क्रिएट कर लेती है कि आउटपुट मेंटेन रहता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हमारे हार्ट के ऊपर स्ट्रेस पड़ना खत्म हो गया, इसी स्ट्रेस की वजह से तो क्या होती है हमारी पैथोजेनेसिस, जो बीमारी है वो बढ़ रही है। आगे आते हैं एड्रीनर्जिक नर्वस सिस्टम, इसमें क्या हो रहा है, decrease cardiac output result in decrease perfusion pressure. Cardiac output decrease करेगा तो परफ्यूजन प्रेशर डिक्रीज कर जाएगा, ठीक है ना। सेंस्ड बाय, सेंस मतलब किसी के द्वारा सेंस कर लेना कि हाँ भाई जो परफ्यूजन प्रेशर है वो क्या कर गया है, डिक्रीज कर गया। इसको कौन सेंस कर लेते हैं, baroreceptors in the carotid sinus, जो यहाँ पे एक साइनस होता है उसको ये रिसेप्ट वो कर लेते हैं, सेंस कर लेते हैं। एंड the aortic arch, जो एरोटा होता है वहां पे भी सेंसर लगे होते हैं। अब क्या होगा, central and peripheral chemoreflex activation induces, जो सेंट्रल और पेरिफेरल कीमोरिफ्लेक्स एक्टिवेशन ये क्या करेंगे, एक्टिवेट कर देंगे, इंड्यूस कर देंगे एपिनेफ्रिन को, नॉर एपिनेफ्रिन को एंड वैसोप्रेसिन को रिलीज कर देंगे। This result in an increase sympathetic outflow of heart and peripheral circulation. तो uh, जो हार्ट का आउटफ्लो है वो क्या कर जाएगा, इंक्रीज कर जाएगा। अगेन ब्लड तो मेंटेन हो गया, लेकिन दिक्कत जो हार्ट के साथ थी वहीं की वहीं रही, वो बढ़ती चली जाएगी। अब क्या बोल रहा है, अच्छा, increase heart rate and contractility, heart rate का बढ़ना और कॉन्ट्रैक्टिलिटी का बढ़ना इंक्रीज करता है क्या, कार्डियक आउटपुट, जो इसी से रिलेटेड है हमारे पास, जो ये रिलीज हो गए हमारे पास क्या क्या, epinephrine, norepinephrine and vasopressin, इन्हें रिलीज करके क्या कर दिया, हार्ट रेट को बढ़ा दिया और कॉन्ट्रैक्टिलिटी को इंक्रीज कर दिया, जिसकी वजह से हमारा कार्डियक आउटपुट इंक्रीज कर गया है।
ये देखो ये लाइन है, अनफॉर्चुनेटली दुर्भाग्यवश, डिस्पाइट these compensatory mechanism, मतलब हार्ट में प्रॉब्लम आई तो कंपनसेटरी मैकेनिज्म स्टार्ट हो गया, इनके बावजूद there is progressive decline in the heart's ability. अब क्या है, हार्ट की जो एबिलिटी है वो लगातार क्या कर रही है, डिक्रीज हो रही है। हार्ट की जो एबिलिटी है वो लगातार क्या कर रही है, डिक्रीज कर रही है, ठीक है, टू कॉन्ट्रैक्ट एंड रिलैक्स, है ना। इन्होंने कंपनसेशन तो कर लिया, लेकिन जो हार्ट की एबिलिटी है रिलैक्स करने की, कॉन्ट्रैक्ट होने की, वो लगातार क्या करती है, डिक्रीज कर जाती है। In the face of persistent haemodynamic challenges. अब जो चैलेंजेस थे वो तो समझ में नहीं आए हमारी बॉडी को, तो ये कंपनसेशन करते चले गए और हार्ट के ऊपर दिक्कतें बढ़ती चली गई, यानी कि उनकी जो एबिलिटी थी डिक्रीज करती चली गई। Furthermore chronic activation of the above mechanism, अगर क्रोनिक बहुत ज्यादा, मतलब बहुत ज्यादा आउटपुट डिक्रीज किया और बहुत ज्यादा कंपनसेशन स्टार्ट हो गया, तो chronic activation of the above mechanism ultimately becomes maladaptive. Maladaptive मतलब कोई चीज गड़बड़ हो जाना, and induces further worsening of the cardiac performance. और इस तरीके से कार्डियक परफॉर्मेंस फर्दर क्या करती है, हमारी गड़बड़ कर जाती है, कार्डियक परफॉर्मेंस हमारी बेकार हो जाएगी। बात समझ में आ रही है? ठीक है। तो ये जो बातें हमने पढ़ी कंपनसेटरी मैकेनिज्म, ये सब क्या था कि दिक्कत हमारे हार्ट में स्टार्ट हो गई है, लेकिन ये मैकेनिज्म की वजह से हमें दिक्कत समझ में नहीं आ रही है, और इस तरीके से धीरे धीरे क्या हो रहा है, हार्ट की प्रॉब्लम इंक्रीज करती जा रही है। That is called pathogenesis, ठीक है ना। नेक्स्ट आगे देखते हैं, exacerbating factors in compensated heart failure, ठीक है ना। कौन से फैक्टर हैं जो इसको और बढ़ावा दे देंगे। Heart failure can be clinically silent, है ना। एग्जर्बेटिंग मतलब ऐसे फैक्टर जो इसको और बढ़ावा दे देंगे, ठीक है ना। कह रहा है जो हार्ट फेलियर होता है साइलेंट होता है, समझ में नहीं आता हार्ट फेलियर, बाद में पता चलता है जब बहुत ज्यादा दिक्कत होती है, यानी कि एसिम्टोमेटिक होता है। If compensatory mechanism are sufficient to balance the degree of cardiac dysfunction, अगर कंपनसेटरी मैकेनिज्म पर्याप्त है कार्डियक आउटपुट को बैलेंस करने के लिए, तो हमें इसके सिम्टम कभी समझ में ही नहीं आते हैं, ठीक है। और alternatively if it is adequately managed medically, या इसको मेडिकली बैलेंस कर लें तो भी हमें इसके सिम्टम समझ में नहीं आते हैं। However patient can become symptomatic if decompensation occur, ठीक है ना। अगर डिकम्पनसेशन होगा तो पेशेंट क्या हो जाएगा, सिम्टोमेटिक हो जाएगा। तो देखो क्या क्या होता है, ठीक है। मैकेनिज्म ऑफ एग्जैसरबेशन, फीवर आएगा या इन्फेक्शन हो जाएगा, अनीमिया होगा, ट्रैकाई एरिथमिया हो जाएगा या हाइपरथायरॉयडिज्म हो जाएगा। तो इंक्रीज मेटाबॉलिक डिमांड हो जाएगी, मेटाबॉलिक डिमांड क्या कर जाएगी, ऑक्सीजन की बढ़ जाएगी। Inability to sufficiently increase cardiac output to match disproportionately elevated demand of organ system, इन सब की वजह से ऑक्सीजन डिमांड बढ़ गई है, तो उसकी वजह से क्या हो गया है कि हार्ट क्या अनेबल होता है क्या करने के लिए, ऑक्सीजन की सप्लाई पूरी करने के लिए। मतलब कहीं ना कहीं कंपनसेशन तो हो रहा था, ठीक है, कंपनसेशन तो हो रहा था, लेकिन ये बीमारियां लगने की वजह से और डिमांड बढ़ गई। अब क्या है, excessive salt content in diet या excessive fluid administration, renal failure, kidney failure हो जाए, साल्ट बहुत ज्यादा ले रहे हैं या बॉडी में फ्लूइड जा रहा है बहुत ज्यादा, इसकी वजह से क्या होगा, इंक्रीज हो जाएगा सर्कुलेटरी वॉल्यूम, प्रीलोड बढ़ जाएगा, ठीक है। ये सब फैक्टर क्या कर रहे हैं, और ज्यादा चीजों को वो कर रहे हैं, एक तरह से कहते हैं कि बद से बदतर कर रहे हैं। Uncontrolled hypertension, increase after load, hypertension बहुत ज्यादा होगा तो आफ्टर लोड बढ़ जाएगा, तो और ज्यादा ताकत लगानी पड़ेगी उसको, हार्ट को, ठीक है। नेगेटिव आइनोट्रोपिक मेडिकेशन, ठीक है, बीटा ब्लॉकर टाइप के, या इस्केमिया जिसमें ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, तो इम्पेयर्ड कॉन्ट्रैक्टिल, अब ऑक्सीजन प्रॉपर नहीं मिल रही है तो वो कॉन्ट्रैक्शन प्रॉपर नहीं करेगा। ब्रैडाई अरिथमिया, ठीक है, direct drop in cardiac output, अगर ब्रैडाई अरिथमिया हो गया है, ठीक है, तो डायरेक्टली क्या होगा, कार्डियक आउटपुट में डिक्रीज आ जाएगा। तो ये सब क्या है, समझने के पर्पज से मैं फिर बता रहा हूं मैं, ये सारी चीजें एकदम समझनी है हमको। एटियोलॉजी तो वो पॉइंट हमें पढ़ने थे, समझने थे। पैथोजेनेसिस में हमें कुछ खास खास चीजें हैं जो लर्न कर लेनी है बिल्कुल। ये सब चीजें अगर जब पढ़ते हैं और समझ लेते हैं तो हमको फिर याद करना बहुत ज्यादा नहीं पड़ेगा, आधी ज्यादा चीजें ऐसी लर्न हो जाएंगी। क्लियर है बातें? अब ये हमारा पार्ट खत्म हो जाता है एटियोपैथोजेनेसिस, यहीं पे बहुत सारी बातें समझने के लिए थी। अब फटाफट देखो हो जाएगा। क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन, क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन में क्या क्या आ जाएगा, backup of blood and fluid, blood and fluid body में उसका बैकअप हो जाएगा। डिस्पीनिया, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ हो जाएगा। Orthopnoea, the sensation of breathlessness in the recumbent position relieved by sitting और स्टैंडिंग। आप लेटे हुए हो ऐसे पीठ के बल या ऐसे करके, तो आपको ऐसा लगेगा कि सांस मेरी रुक रही है, लेकिन जैसे खड़े हो जाते हो, बैठ जाते हो, तो आपको ओके लगता है। लिथार्जी, आलस आलस सा लगेगा, थकान लगेगी, फटीग, नॉक्टर्नल कफ, रात में आप कफ आएगा, वीजिंग, जैसे हम कहते हैं ना कफ की आवाज आती है वैसी आवाज आएगी। एंकल स्वेलिंग, जो पैर का जो टखना होता है वो क्या होता है, सूज जाएगा। तो ये सारे क्या है, क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन है। अब नॉन फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट सब में सेम ही होता है, लाइफस्टाइल चेंज कर लो, है ना, एजुकेट करो कि कैसे कैसे हम उसको क्या कर सकते हैं, ट्रीट कर सकते हैं। डाइटरी मॉडिफिकेशन, कम नमक लो, ज़्यादा वेजिटेबल खाओ, वेट लॉस करो अगर आप मोटे हो तो, एक्सरसाइज करो अगर नहीं करते हो तो, स्मोकिंग छोड़ दो, reduction and cessation of alcohol consumption, alcohol को कम कर दो। तो ये तो जितने भी हमारे पास कार्डियो वाले थे सब में ये कॉमन है, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारे पास फार्माकोलॉजी। फार्माकोलॉजी में क्या है, डाययूरेटिक यूज कर लेंगे सच एज फ्यूरोसेमाइड और ब्यूमेटानाइड। एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम इस्तेमाल कर लेंगे, ठीक है ना, इनालाप्रिल या लिसिनोप्रिल या कैप्टोप्रिल। एंजियोटेंसिन रिसेप्टर ब्लॉकर इस्तेमाल कर लेंगे, है ना, लोसार्टन। बीटा ब्लॉकर इस्तेमाल कर लेंगे, carvedilol and bisoprolol. Alpha antagonistic इस्तेमाल कर लेंगे, प्रेजोसिन।
डायरेक्ट एक्टिंग वैसोडायलेटर इस्तेमाल कर सकते हैं, हाइड्रालाजिन, एल्डोस्टेरोन एंटागोनिस्ट इस्तेमाल कर सकते हैं, स्पाइरोनोलैक्टोन, कार्डियक ग्लाइकोसाइड इस्तेमाल कर सकते हैं, डिजॉक्सिन, एंटीकोगुलेंट इस्तेमाल कर सकते हैं, एंटी एरिथमिक ड्रग इस्तेमाल कर सकते हैं, एमियोडोरेन, ठीक है ना। तो ये था हमारे पास क्या congestive heart failure का पूरा लेक्चर, जिसमें एटियोपैथोजेनेसिस वाला पार्ट थोड़ा समझने वाला था, बाद बाकी तो सारा सिंपल है, ठीक है। तो क्या करना है, चीजों को लर्न करना है, समझना है, समझने वाला काम पहले है, फिर याद करने वाला काम बाद में है, ठीक है ना। तो ये चैप्टर हमारा यहीं पे था, और अब हम लोग देख लेते हैं अपने mind nurture ऐप की खासियत, ठीक है ना, कि किस तरीके से वो आप लोगों को आपके एग्जाम में हेल्प करने वाला है। आओ देखते हैं।
तो आओ जानते हैं अपने mind nurture ऐप के बारे में। तो यस, हमारे चैनल का जो नाम है mind nurture, उसी के नाम से अब ऐप आ चुका है जो कि गूगल के प्ले स्टोर पे मौजूद है, ठीक है। लेक्चर के लिंक में भी उसका डिस्क्रिप्शन दे रखा है, और चाहो तो डायरेक्ट कहां प्ले स्टोर पे जाकर के उसको डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। अब देखो, यूट्यूब पर लेक्चर्स एंड नोट्स यूट्यूब पर भी अवेलेबल है, फ्री ऑफ कॉस्ट, है ना। जब मैं पहले से ही पढ़ा रहा था ये, तो मैंने बच्चों से प्रॉमिस किया था कि लेक्चर और नोट्स जैसे डाल रहा हूं मैं यूट्यूब पर, ठीक वैसे डालता रहूंगा, कोई चेंज नहीं आएगा। जितने लेक्चर मेरे ऐप में होंगे, जितने नोट्स मेरे ऐप में होंगे, उतने लेक्चर और नोट्स आपको यूट्यूब पर भी मिलेगा। बट क्या चीज आपको यूट्यूब पर नहीं मिलेगी, वो चीज है वन मार्क्स क्वेश्चन की प्रैक्टिस, जो वन मार्क्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, ठीक है ना। वन मार्क्स क्वेश्चन में बेसिकली तुम्हारे पास क्या आते हैं, एम सी क्यू और फिल इन the blanks, ठीक है ना। ये तुम्हारे अब नए जो पैटर्न है उसमें नया एग्जाम पैटर्न है, ठीक है ना, उसमें M C Q fill in the blanks आ रहे हैं, दोनों मिलाकर के दस नंबर के ये आते हैं, दस नंबर के ये आते हैं, ठीक है। प्लस टू मार्क्स क्वेश्चन, यानी कि आप इतना सारा पढ़ेंगे, यहां वो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दूंगा मैं two marks, three marks, five marks की, अगर केवल आप उतना ही पढ़ लेंगे तो पास तो गारंटी हो जाएंगे, ठीक है। और हाँ, जब डिटेल नॉलेज चाहिए होगी, ठीक है, तो उसके लिए पूरा लेक्चर पढ़ेंगे भी और समझेंगे भी आप लोग, मैं तो पढ़ा ही रहा हूं, ठीक है। और जिस बच्चे को केवल पास होना है वो केवल मेरा क्या करेगा, इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेगा। लाइव क्लास होगी। अब मान लो मैं ये यूट्यूब पर लेक्चर को पढ़ा दिया है, अब वो कहीं कुछ तुम्हारा डाउट फंस गया है, ठीक है, तो वो कैसे कवर होगा वो, तो उसके लिए क्या होगा, लाइव क्लास होंगी। डाउट्स के लिए मैं आया करूंगा लाइव क्लास, जो कि अभी स्टार्ट ऑलरेडी हो चुकी है, बच्चे डाउट्स पूछ रहे हैं और क्लास चल रही है। सबसे बच्चा बच्चों बड़ी चीज जो होने वाली है एम सी क्यू टेस्ट की प्रैक्टिस। ये तो चलो एक बार को ठीक है, M C Q questions, M C Q questions की इतनी सारी प्रैक्टिस होने वाली है। हर लेक्चर से पंद्रह बीस क्वेश्चन, फिर पूरे चैप्टर से मिला करके सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन हो जाया करेंगे, जो कि तुम्हारे d pharm और सबसे इंपॉर्टेंट एग्जिट एग्जाम के ऊपर बेस्ड होने वाले हैं एम सी क्यू क्वेश्चन। अब देखो समस्या क्या है, ये एम सी क्यू क्वेश्चंस का टेस्ट हम लोग कहां नहीं ले सकते, यूट्यूब पर नहीं ले सकते। अब यूट्यूब पे क्या होगा मैं बताता हूं। ऐसे मैं चल रहा हूं, क्वेश्चन लिखा होगा, चार ऑप्शन लिखे होगा, मैं बोलूंगा बच्चों ये क्वेश्चन है, ये चार ऑप्शन है, इसका आंसर ये है। मजा नहीं आएगा ऐसे, ठीक है ना। मजा कैसे आएगा, क्वेश्चन सामने होगा, तुम पढ़ोगे और तुम आंसर क्लिक करोगे, पढ़ करके सोच करके, वो मजा आएगा, उससे प्रैक्टिस होती है असली, ठीक है ना। तो ये सबसे बड़ा पार्ट आपको मिलने वाला है। फिल इन the blanks के बारे में बात कर ही चुका हूं। Routine test for D pharm and exit exam, only forty percent marks चाहिए, सबको पता है, सौ में से सबको कितना चाहिए, चालीस नंबर में पास हो जाओगे, ठीक है ना। तो रूटीन टेस्ट, रूटीन टेस्ट का क्या मतलब है, मान लो चैप्टर वन किसी सब्जेक्ट का खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर चैप्टर टू खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर कंबाइंड टेस्ट होगा एक, किसका, chapter number one plus chapter number two का, फिर चैप्टर थ्री मान लो खत्म हो गया, फिर उसके बाद एक कंबाइंड टेस्ट होगा one plus two plus three, इस तरह से चलता रहेगा चलता रहेगा। एक टाइम वो आएगा one plus two plus three, मान लो तेरह चैप्टर है तो कंबाइंड टेस्ट हो रहे हैं। ये जो टेस्ट अगर बच्चा कोई मन से देता है, बहुत अच्छे मन से, तो मोर देन पचानवे परसेंट उसका कहीं नहीं गया। और अगर बेमन से भी दे रहा है ट्वेंटी थर्टी परसेंट तैयारी करके भी, तो चालीस परसेंट यानी कि चालीस नंबर लाना, फिर उसके लिए फाइनल एग्जाम में बहुत आसान हो जाएगा। और सबसे बड़ी बात बेटा, जो पढ़ाई होगी ना हमारा, इस एग्जाम को टारगेट करके होगी, ठीक है ना। जो सब्जेक्ट तुम्हारे एग्जिट एग्जाम में आएंगे उसको टारगेट करके पढ़ाई होगी, यानी कि जब थ्योरी पढ़ोगे या क्वेश्चन अच्छे से कर ले जाओगे तो एम सी क्यू तो बहुत आराम से कर ले जाओगे, और एम सी क्यू जब बहुत आराम से कर ले जाओगे तो एग्जिट एग्जाम बहुत आराम से क्लियर कर ले जाओगे। बात समझ में आ रही है? और फीस बिल्कुल मिनिमल है, ग्यारह सौ रुपए पूरे साल के लिए सभी सब्जेक्ट्स की। फर्स्ट ईयर पूरा साल सभी सब्जेक्ट ग्यारह सौ रुपए, सेकेंड ईयर पूरा साल सभी सब्जेक्ट फिर से ग्यारह सौ रुपए, यानी कि एक साल की फीस आपकी ग्यारह सौ रुपए पड़ रही है। इस फीस को अगर आप अपनी कॉलेज फीस से कंपेयर करोगे तो ना के बराबर है, महीने का तुम्हारा बानवे रुपए समथिंग पड़ता है जाकर के। इससे सस्ता, चीप और बेस्ट चीज आपको नहीं मिलने वाली है। उसके बाद भी अगर कोई क्वेरी है, कोई चीज समझ में नहीं आ रही है ऐप को लेकर के, ठीक है, या कुछ बच्चों को यह दिक्कत है, नोट्स का लिंक जो डिस्क्रिप्शन में दिया रहता है लेक्चर के, यूट्यूब के सभी लेक्चर, मेरा कोई लेक्चर ऐसा यूट्यूब पे नहीं है जिसमें मैंने नोट्स नहीं दिया है, ठीक है। जिन बच्चों को नहीं पता, डिस्क्रिप्शन से निकालना नहीं आता है, मुझे कॉल कर लें या किसी अपने दोस्तों से पूछ लें, ठीक है। उसके बाद भी कोई दिक्कत है तो बेझिझक बिना हिचकिचाए मुझे कॉल करें, डाउट क्लियर करें इस चीज को लेकर के, सर कैसे क्या है, ठीक है, मैं तुम लोगों को वो चीज बता दूंगा। क्लियर है, बात समझ में आ गई? और सबसे बड़ी चीज, ये सब करने के लिए क्या करना पड़ेगा? यस, रिवीजन। बिना रिवीजन के आप ये सारी चीजें नहीं कर पाओगे, यानी कि पढ़ना पड़ेगा, है ना। तो रिवीजन जरूर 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 करना। मैं हमेशा कहता हूं रिवीजन ही है सिलेक्शन। रिवीजन करोगे तो लाइफ में हर एक चीज में अचीव पा लोगे, हर एक चीज आपको अचीव हो जाएगी, ठीक है ना। तो क्या करते रहो, रिवाइज करते रहो और पढ़ते रहो। All the best.